हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल मैथ साइडल, मैसल डॉक्टर कविता गुपता, बचों हमने लास्ट लेक्चर में फरस्ट आईजोमोर्फिजम थेोरम देखी थी कि क्या थी और उसका प्रूफ किया था, आज उससे रिलेटेड एक प्वेशन कर इस तरीके से अपने elements को define करती है, पहले dihedral group जड़ा सा revise कर लो कि dihedral group क्या था, dihedral group के अंदर d4 है, तो इसके अंदर 8 element है, क्योंकि dn का order जो होता है, order of dn to n होता, तो order of d4 आपके पास 8 आगया, और d4 के पास 8 element होंगे, जिसके अंदर 4 reflections होंगे, और 4 rotation, तो rotation आ गई, r0, r90, r180, r270, और इसकी reflections आ गई, h, v, d, d dash, और mapping आपकी जो operation है, that is composition of mappings, ठीक है, h का मतलब horizontal, v मतलब vertical, d मतलब diagonal, और d dash भी दूसरे वाला diagonal है, जैसे ये square है, ये d है, तो this is my d dash, ठीक है, तो आपका ये d4 के elements है, clear, अब मेरे को ये, जो भी question है, इसके लिए मुझे फर्स्ट isomorphism theorem की जरूरत पड़ेगी, वो क्या थी, फर्स्ट isomorphism जो इससे पहले कराई, कि if phi is a homomorphism from g to g dash, then g by kernel phi is isomorphic to phi of g, ठीक है, isomorphic to phi of g, अगर on to homomorphism है phi, तो ये phi of g बन जाता है, g dash, तो मेरा आ जाता है, g by kernel phi is isomorphic to g dash, अगर phi on to homomorphism, है, और अगर phi सिरफ homomorphism है, तो ये है मेरी first isomorphism theorem, तो इसका इस्तमाल करके आज हमें question solve कर रहे हैं, तो देखें मेरे को phi जो है dihedral group से dihedral group के ओपर homomorphism इस तरह के से define करके दे रखेंगे, आपको निकालना है x kernel phi, for all x belongs to d4 by using first isomorphism theorem, तो देखो x kernel phi है, ये कोसेट है, कोसेट है, निकालना है तो मुझे पहले kernel phi तो मिले, ठीक है, तो मैं क्या से काम करूंगी, आपको ये भी पता है, कि कोसेट किसके element होता है, factor group के, तो मैंने क्या किया, phi is from d4 to d4 है न, इसके ओपर first isomorphism theorem लगाई, कि अगर ये phi जो है homomorphism है, तो g by kernel phi is isomorphic to phi g, अब g की जगे d4 आ गया, तो d4 by kernel phi is isomorphic to phi d4 आ गया, अब d4 by kernel phi के element किस form के होंगे, कोसेट्स, यानिकी x kernel phi where x belongs to d4, तो इसके अंदर अगर मुझे kernel phi मिल जाए, तो मैं उ उसके ओपर x operate करके निकालोंगे, उसके elements x kernel phi क्या होंगे, अब kernel phi क्या होगा, phi क्या है, d4 से d4 पर mapping है, तो kernel phi क्या होगा, आप देखिए कि kernel phi के पास कितने elements आ जाएंगे, जो identity पर map होंगे, यही होता है, kernel phi की definition यही कहती है, कि सारे set of all those elements of the domain which are mapped to the identity of code domain, तो आपको पता है कि r0 हमेशा identity है, identity हमेशा identity पर map होती है, ठीक है, और दूसरा r180 जो है आपका, that is being mapped to, किस पर है, देखो, यहाँ पर देखो, r0 पर कौन-कौन mapped है, यहाँ question से देखा, phi of r0 r0 है, और phi of r180 r0 है, question में given है, इसका मतलब identity पर सिरफ यही दोनों element map हो रहे हैं, क्योंकि और किसी क और कि image r0 नहीं आ रही है, तो मुझे question से पता चला, कि r0 and r180 are those two elements of the domain, which are mapped to the identity of core domain, तो यह दोनों element r0 और r180 किसके आ जाएंगे, करनल 5 के elements आ जाएंगे, तो मुझे चाहिए x करनल 5, तो x करनल 5 है, तो x कहां से आ रहा है, d4 से, तो d4 के ओपर यह करनल 5 के elements उपरेट कर दो, तो क्या आ जाएंगे, d4 के तो 8 element है, ठीक है, तो r0 करनल 5, फिर r180 करनल 5, ऐसे r90 करनल 5, सारे element x के जो है, इसके ओपर आपर आपरेट कर दो, मैंने x के सारे element आपको बता भी दिये, ठीक है कि क्या है, मतलब sorry, d4 के सारे element आपको बता भी दिये, अब इन सब को निकालना फाई r0 आपको question में क्या आगी बनाएगे, देखो, फाई r0 आपको r0 की बनाएगे, ठीक है बचो, यहां तक समझ आ गया, राइट, आप देखे, r90 into kernel 5, यह किसके बराबर होगा आपका, फाई 90 के बराबर होगा, ठीक है, क्यों, क्योंकि g kernel 5 क्या होता है, 5g है, homomorphism की property है ठीक है, homomorphism की property क्या है, 5 is from g to g dash is a homomorphism, then 5 of g क्या होता है, g kernel 5 होता है, ठीक है, तो r0 kernel 5, 5r0 के बराबर होगा, r90 kernel 5, 5r90 के बराबर होगा, और 5r90 आप question से निका लेगे, यह देखो, 5r90 क्या दिया हुआ है, यह question से, h, ठीक है, तो 5r90 question से हमें मिल गया, h, clear, एसी बाकी के elements निकाल लो, बेटा, r180 kernel 5, 5r180, आप question से देख लो, 5r180 आपका r0 पे था, तो यह r0 आगया, ऐसी r270 का निकाल ली गया, ठीक है, तो आपने सारे element इसके उपर operate करके देख लिए, h का भी देख लिए, v का, d का, d डश का, सब की यह लेते जाए, 5h, 5v, 5d, 5d, यह सब question से आपको मिलते चले जाएंगे, तो मैंने यह जो by 5, 6, 7, 8 लिखा होगा न, यह वाली equations लिखी, ठीक है, सब को question से निकल गया answer, clear हो गया बच्छों सब को, तो direct use of fast isomorphism theorem, उससे मुझे यह x kernel 5 बहुत अराम से लिए, वरना मुझे kernel 5 के साथ सारे element x के operate करने पड़त निकलने के लिए, मैंने direct phi r not निकल के, यहाँ पे r not निकल निकल, clear हो गई सब को बात, ठीक है बच्छों, सो आज की lecture में एक यह question करना था, next class में और बढ़ेंगे, till then बढ़ाई करते रहें, all the best.